कि भारती जनता पाट्टी के सरकार में कुछ नहीं हुआ है विकास के नाम पर सिर्फ खोखला वादा रहा और समाजबादी पाट्टी के सरकार में हम लोग विकास किये थे और विकास करेंगे भी इसलिए कि उमीद जनता का है अखिलेस यादों के नतित्म सरकार बनाने के जिस तर से राज खा जाने को गाओं के तरफ देने का उन्होंने संकल पत्र गोसरा पत्र में जो उन्होंने जारी किया है उसमें चाहे मत्यम बर बेपारी उसमीं उन्होंने सबके लिए कोई न कोई स्कीम लाया है कि जिसे सारे लोग लभानुईत हो सकें। जिस तरह से उन्होंने 10 लाख नौजवानों को सरकारी नौकरियन देने का उन्होंने एलान किया है। उसी तरव से 22 लाग बच्चों को जाब देने का भी उन्होंने संकल्प लिया है। एक करोण महिलाओं को 18,000 सलाना के इसाब से समाजवादी पेंशन भी देने का एलान किया है। वही कन्याओं को चन्याविध्याधन यानी जीतना इंटर में लड़किया पढ़ रही हैं। उन्होंने कह मैं इतना हैं नहीं किसानों को जिनका 2 एकर से कम किखेती हैं। उसे दो बोरा डीएपी और पांच बोरी यूरिया क्या भी स्वयोग करने की बात कहें तो किशान को बिजली फिरी हो गई उसके पतनी को समाजवादी 75-500 रुपिया महिना मिलने लगेगा अगर कन्या है तो 35,000 रुपिया कन्या विद्या धन मिलेगा खेत की सिचाई की बिजली फिरी हो जाएगी डाई 1400 रुपिया बोरी मिलना है दो बोरी 14 दुन आठाइसो पांच बोरी अगर यूरिया मिल लगे तो डाइसो की भी रेट से जोड़ी है तो कम से कम दसो हजार से अधिक समाजवादी पार्टी के सरकार में परतेक परिवार को मिलने जा रहा है बीजेपी ने जो घोषणा पत्र जारी किया है उस पीछले घोषणा पत्र को अगर आप अध्यान कर लें तो जनता यही कह रही है कि मुझे अच्छा दिन नहीं चाहिए मेरा बुरा दिन ही लोटा दो आपका बीजेपी का अच्छा दिन मुझे नहीं चाहिए जो पुरा पुराना बुरा दिन ही था उसी को लोटा दो उसी में हम खुशाहल थे कि अच्छा दिन आया हर आत को काम मिले झाल झाल